में बहुत भोट आभार माननिय प्रधान मंत्री महोद आत्म निर्वर भारत के रूप में एक नए राश्ट्र का निर्मान करने वाले माननिय प्रधान मंत्री जी अब हम बहुत ही आदर के साथ अनरोज करेंगे कि अपने आशिर वचनों से हमारा मार्ग दर्शन करें। पर योजनाओ के बरिष्ट पदारी कारिकान और मेरे प्यारे भाईयों और बहनों। मुझे आज से लगभग तीन साल पहले मैजेंटा लाइन के उद्गार्ण का सौभागे मिला था। आज फिर इसी रूट पर देश की पहली पूरी तरह से आटोमेटेड मेट्रो जिसको हम बोलचाल की भाषा में ड्राइवर लेस मेट्रो भी कहते हैं इसका उद्गार्ण करने का आउसर मिला। यह दिखाता है कि भारत कितनी तेजी से स्मार्ट सिस्टम की तरफ आगे बढ़ रहा है। आज नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड इससे भी दिल्ली मेट्रो जूड रही है। पिछले साल अमदाबाद से इसकी शुरुवात होई थी। आज इसका विस्तार दिल्ली मेट्रो की एरपोर्ट एक्स्प्रेस लाइन में हो रहा है। आज का ये आयोजन अर्बन डेवलप्मेंट को अर्बन रेडी और फ्यूचर रेडी करने का प्रयास है। साथियों भविश्य की जरुरतों के लिए देश को आज तयार करना, आज काम करना ये गवनन्स का एहम दाइत्व है। लेकिन कुछ दसक पहले से अब शहरी करन अर्बनाइजेशन का असर और अर्बनाइजेशन का भविश्य दोनों ही बिलकुल साब था। उस समय एक अलग ही रविया देश ने देखा। भविश्य की जरुरतों को लेकर उतना ध्यान नहीं था। आदे अदूरे मन से काम होता था। ब्रह्म की स्थिती बनी रहती थी। उस समय तेजी से शहरी करण हो रहा है लेकिन इसके आपतर इफेक्ट से निपटने के लिए हमारे शहरों को उतनी तेजी से तैयार नहीं किया गया। परणाम ये हुआ कि देश के बहुत से हिस्सों में शहरी इंफरस्ट्रक्चर की मांग और पूर्ती में बहुत ज़्यादा अंतर आ गया। साथियों इस सोच से अलग आधुनिक सोच ये कहती हैं शहरी करण को चुनवती नम मानकर एक आउसर की तरह इस्तेमाल किया जाए। एक ऐसा आउसर जिसमें हम देश में बहतर इंफरस्ट्रक्चर बना सकते हैं। मेट्रों की चर्चा बर्सों तक चली लेकिन पहली मेट्रों चली अटल जी के प्रयासों से यहां तो मेट्रों सर्विस के इतने एक्सपर्स इस कारकम में जुड़े हैं वो भी इसे भली भात ही जानते हैं कि मेट्रों निर्मार की क्या स्थिती थी साथियों साल 2014 में जब हमारी सरकार बनी उस समय सिर्फ पांच शहरों में मेट्रो रेल थी आज 18 शहरों में मेट्रो रेल की सेवा है वर्थ 2025 तर हम इसे 25 से ज़्यादा सहरों तक विस्तार देना वाले हैं साल 2014 में देश में सिर्फ 248 किलो मेट्रो रेल अपरेशन थी आज ये करीब तीन गुनी यहने 700 किलो मेट्र से ज़्यादा है वर्थ 2025 तक हम इसका विस्तार 1700 किलो मेट्र तक करने का प्यास कर रहे हैं साल 2014 में मेट्रो पर सबारी करने वालों के संख्या 17 लाग प्रति दिन थी अब ये संख्या 5 गुना बढ़ गई है अब 85 लाख लोग हर दिन मेट्रो से सबारी करते हैं याद रखिए ये सिर्फ आकड़े नहीं है ये करोडो भारतियों के जीवन में आ रही ईज अब लिविंग के प्रमान है ये सिर्फ इट पत्थर कंक्रिट और लोहे से बने इंफासेक्टर नहीं बलकि ये देश के नागरी को देश के मिडल कास की आकांग्षा पूरा होने के साक्ष है साथियों आखिर ये परिवर्तान ये बढ़नाव आया कैसे हैं बीरोक्रसी वही हैं लोग वही हैं फिर कैसे इतना तेज काम हुआ इसकी वज़े यही रही कि हमने शहरी करण को चुनोती नहीं बलकि अवसर के रुप्पे देखा हमारे देश में पहले कभी मेट्रो को लेकर कोई नीती ही नहीं थी कोई नेता कहीं वाइदा कराता था कोई सरकार किसी को संतुष करने के लिए मेट्रो का एलान कर देती थी हमारी सरकार ने इस एड़ो की जम से बहार आ करके मेट्रो के सबन में पॉलिसी भी बनाई और उसे चौत अरफार रननिती के साथ लागू भी किया हमने जोर दिया स्थानिय मांग के हिसाब से काम करने पर हमने जोर दिया स्थानिय मानकों को बढ़ावा देने पर हमने जोर दिया मेक इन इंडिया के जादा से जादा विस्तार पर हमने जोर दिया आधुनिक टेक्नलोजी के उप्योग पर साथियों आप मैंसे अधिकाउंस लोग ये जानते हैं कि देश के अलग-अलग शेहरों की अलग-अलग आवशक्ता हैं अलग-अलग आकांग्षाएं और अलग-अलग चुनाउतियां होती हैं अगर हम एकी फिक्स मॉडल बनाकर मेट्रो रेल का संचालन करेते तो तेजी से विस्तार संबभी नहीं था हमने ध्यान दिया कि मेट्रो का विस्तार, ट्रांस्पोर्ट के आधुनिक तोर तरीकों का इस्तवाल, शेहर के लोगों की जरूरतों और वहां की प्रोफेशनल लाइफस्ट्राइल के हिसाब से होना चाहिए यही वज़े हैं कि अलग-अलग सहरों में, अलग-अलग तरही, अलग-अलग प्रकार की मेट्रो रेल पर काम हो रहा है मैं आपको कुछ उदाहन देता हूँ RRTS यानि Regional Rapid Transition System, दिल्ली मेरट, RRTS का शांदार मोडल दिल्ली और मेरट की दूरी को घटा कर एक गंटे से भी कम कर देगा Metro Light, उन शहरों में जहां यात्री संख्या कम है, वहां Metro Light बरजन पर काम हो रहा है यह सामान्य Metro की 40% लागत से ही तैयार हो जाती है Metro Neo, जिन शहरों में सवारियां और भी कम है, वहां पर Metro Neo पर काम हो रहा है यह सामान्य Metro की 25% लागत से ही तैयार हो जाती है इसी तरह है Water Metro, यह भी Out of the Box सोच का उदान है जिन शहरों में बड़ी Water Body हैं, वहां के लिए अब Water Metro पर काम किया जा रहा है इससे शहरों को बहतर Connectivity के साथ ही उनके पांस मौझूद विपों के लोगों को Last Mile Connectivity का लाप मिल सकेगा कोची में यह काम तेजी से चल रहा है और सात्यों हमें यह भी ध्यान रखना है कि Metro आज सिर्फ सुविदा संपन पब्लीक ट्रांसपोर्ट का माध्यमभर नहीं है यह प्रदूशन कम करने का भी बहुत बड़ा जरिया है Metro नेटवर्क के कारण सडक से हजारों वाहन कम हुए हैं जो प्रदूशन का और जाम का कारण बनते थे साथ कि Metro Services के विस्तार के लिए Making India भी उतना ही महत्वपुन है Making India से लागत कम होती है विदे से बुद्रा बचती है और देश में ही लोगों को जादा से जादा रोजगार मिलता है Rolling Stock के मानकी करन से जहां भारतिय मैनुफेक्चरस को फाइदा हुआ है वहीं हर कोच की लागत अब 12 करोर से घट कर 8 करोर पहुँच गई है साथियों आज चार बड़ी कमपनियां देश में ही Metro कोच का निर्वान कर रही है दर्जनों कमपनियां Metro components के निर्वान में जूटी है इससे मेकिन इंडिया के साथ ही आत्मा निर्भर भारत के अभ्यान को मदद मिल रही है साथियों आधुनिक से आधुनिक तक्रीक का इस्तमाल ये समय की मांग है अभी मुझे बीना ड्राइवर के चलने वाली Metro रेल का उद्गाटन करने का आउसर मिला है आज इस उपलब्दी के साथ ही हमारा देश दुनिया के उन चुनिंदा देशों में शामिल हो गया है जहां इस तरह की सुविदा है हम ऐसे Breaking System के भी प्रयोग कर रहे हैं जिन में ब्रेक लगाने पर 50 प्रतिशत उर्जा वापस ग्रीड में चली जाती है आज मेट्रो रेल में 130 मेगावर्ट सालर पावर का इस्तमाल किया जा रहा है जिसे बढ़कर 600 मेगावर्ट तक ले जाने का इरादा है Artificial Intelligence उसका उप्योग करते हुए Artificial Intelligence लेज प्लेटफॉर्म और स्क्रीनिंग दरवाजे इन आधुनिक तक्रीकों पर भी काम तेजी से चल रहा है साथियों आधुनिक करन के लिए एकी तरह के मानक और सुविधाये उप्लब्द कराना बहुत जरूरी है राश्ट्रियस तर पर Common Mobility Card इसी दिशा में एक बड़ा कदम है Common Mobility Card का लक्ष बिलकुश पस्थ है आप जहां कहीं से भी यात्रा करें आप जिस भी Public Transport से यात्रा करें ये एक कार आपको Integrated Access देगा यानि एक कार ही हर जगह के लिए परियाप्त है ये हर जगह चलेगा साथियों मेट्रों के सफर करने वाले जानते हैं किस तरह अक्सर सिर्फ एक टोकन लेने के लिए कितनी कितनी देर लाइन में लगे रहना होता है दपतर या कॉलेग पहुंचने में देर हो रही है और उपर से टिकेट के परिशानी मेट्रों से उतर भी गए तो बस का टिकट आज जब हर किसी के पास समय की कमी है तो रास्तों में समय नहीं गवाये जा सकता एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए इसी दिक्कत है अब देश के लोगों के सामने रुकावट न बने हम इस दिशा में काम कर रहे हैं साथियों देश के सामर्थ और संसाधनों का देश के विकास में सही इस्तिमाल हो ये हम सभी की जिम्मेदारी है आज तमाम व्यवस्ताओं को एकलुक करके देश की ताकत को बढ़ाया जा रहा है एक भारत स्रिश्ट भारत को मजबूत किया जा रहा है One Nation One Mobility Card की तरह ही बीते वर्षों में हमारी सरकार ने देश की व्यवस्ताओं का एकिकर्ण करने के लिए अनेक काम किये हैं वन नेशन वन फास्टेक्स ने देश भर के हाइवे पर ट्रेवल सीमलेस हुआ अनावशक रोक तोक रुकी है जाम से मुक्ती मिली है देश का समय और देरी से होने वाला नुक्षान कम हुआ है वन नेशन वन टैक्स यानि जीएश्टी ने देश भर में टैक्स का जाम समाप्त हुआ है डारेक्ट टैक्स से जुड़ी ववस्ता एक जैसी हुई है वन नेशन वन पावर ग्रीड इससे देश के हर हिस्से में परियाप्त और निरंतर बिजली की उपलबदता सुनिस्चित हो रही है विजली का नुक्षान कम हुआ है वन नेशन वन गैस ग्रीड इससे समंदर से दूर देश के उन हिस्सों को सीमलेस गैस कनेक्टिविटी सुनिस्चित हो रही है जहां गैस आधारी जीवन और अर्थभवता पहले सपना हुआ करता था वन नेशन वन हेल्थ एंशुरंस श्कीम यानि आईश्मान भारत से देश के करोलो लोग एक राज्य में ही नहीं बलकि पूरे देश में कहीं भी इसका लाब ले रहे है वन नेशन वन राशनकार इससे भी एक स्थान से दूसरे स्थान जाने वाले नागरीकों को नया राशनकार बनाने के चक्करों से मुक्ति मिली है एक राशनकार से पूरे देश में कहीं भी सस्ते राशन की सुविदा संभव हो पाए है इसी तरह नए कुरुशी सुधारों और इनाम जैसी व्यवस्ताओं से वन नेशन वन एग्रिकल्चर मार्केट की दिशा में देश आगे बढ़ रहा है साथियों देश का हर छोटा बड़ा शहर 21 सदी के भारत की अर्थे व्यवस्ता का बड़ा सेंटर होने वाला है हमारी दिल्ली तो देश की राजधानी भी है आज जब 21 सदी का भारत दुनिया में नई पहचान बना रहा है तो हमारी राजधानी में वो भव्यता रिफ्लेक्ट होनी चाहिए इतना पुरारा शहर होने के वज़े से इसमें चुनोतिया जरूर है लेकिन इन चुनोतियों के साथ ही हमें इसको आधुना आधुरिक्ता की नई पहचान भी देनी है इसलिए आज दिल्ली को आधिनुत स्वरूप देने के लिए अने को प्रयास किये जा रहा है दिल्ली में इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को बढ़ाने के लिए सरकार ने इनकी खरीद पर टैक्ष में भी छूर दी है दिल्ली की सैक्डो कोलोनियों का नियमित करण हो या फिर जुग्यों में रहने वाले परिवारों को बहतर आवास देने का प्रयास दिल्ली की पुरानी सरकारी इमारतों को आज की जरुरत के अनुसार एन्वार्मेंटरल फ्रेंडली बनाये जा रहा है जो पुराना इंफरसेक्टर है उसको आधुनिक टेक्लोलोजी आधारी इंफरसेक्टर से बढ़ला जा रहा है शाथ यहों दिल्ली में पुराने टूरिस्ट डेस्टिनेशन के अलावा 21 सदी के नए आकरशन भी हो इसके लिए काम जारी हैं दिल्ली इंटरनेशनल कांफोरेंस इंटरनेशनल एग्जीशन इंटरनेशनल बिजनेश टूरिजम इसका आहम सेंटर होने वाला है इसके लिए द्वारिका में देश का सबसे बड़ा सेंटर बन रहा है। इसी तरह एक और जहां नई संसत भवन के निर्मान का काम शुरू हुआ है, वहीं एक बहुत बड़े भारत बंदना पार्क, भारत बंदना पार्क को भी तैयार किया जा रहा है। ऐसे हर काम से दिल्ली वालों के लिए हजारों रोजगार भी बन रहे हैं और शहर की तस्वीर भी बदल रही है। दिल्ली एक सो तीस करोड से अधिक आबादी की दुनिया की बड़ी आर्थिक और सामरिक ताकत की राजदानी है। उसी भवता के दर्सन यहां होने चाहिए। मुझे विश्वास है कि हम सब मिलकर काम करते हुए दिल्ली के नागरिकों का जीवन और बहतर बनाएंगे, दिल्ली को और आधुनिक बनाएंगे। एक बार फिर नई सुभिधाओं के लिए मैं देश को भी और दिल्ली वासियों के भी बहुत-बहुत बढ़ाई देता हू सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए